हेलो गाईज, स्टॉक मार्केट न्यूज मास अभी का स्वागत है, आज है 20 में बात करेंगे भारती इंफटेल के बारे में, चुकि भारती इंफटेल आज की तारीक का स्टॉक अफ दे था, चुकि यहां पर आप इंट्राडे में अच्छा पैसा बना सकते थे, आज की तार स्टॉक में भी, अब चुकि यहां पर एक स्ट्रेटेजी है, वो लगातार काम कर रही है, इसलिए मैंने ये स्टॉक को आज पिक किया है, तो बात करते हैं पहले भारती इंफटेल के बारे में, देखिए इसके नतीजे 23 अपरेल 2020 को आए थे, जहां पर हमने देखा कि इनक नेगेटिव रिजल्ट आने के बावजूद भी, कोई हमको नेगेटिव इंपक्ट देखने के लिए नहीं मिल रहा है, कायरण है कि देखेगा यहां पर एक positivity अभी भी बनी हुई है, और जिस दिन भी किसी के खराब नतीजे भी आ रही है, वहां पर हमको एक तेजी देखन के लगबग स्टेक्स रखते हैं, FFIs के पास तकरीव और 42% के लगबग स्टेक्स हैं, यानि कि यह कंपनी अपने आप में काफी अच्छी कंपनी है, ऐसी कंपनियों में होना बिल्कुल भी गलत नहीं है, लो वेलुएशन पर अगर आपको यह कंपनी कभी भी मिलती है, देखेगा कोई यह बहुत यूनीक नहीं है, यह बहुत डिस्कलोजड है, यह आपको बहुत असानी से अबिलेबिल हो जाएगी, लेकिन यहाँ पर करना क्या है, तो बेसिकली पहले बात करते हैं, स्टेटेजी की, तो देखेगी यहाँ पर हमको 15 मिनिट की पहली कंडल बन बाइंग पोजिशन लेंगे, अगर उसने हमारे पहली कंडल के लो को तोड़ा, तो हम यहाँ पर शॉर्ट की पोजिशन लेंगे, तो आज की तारीक में इस स्टॉक के अंदर शॉर्ट करने की, हमको यहाँ पर एक पोजिशन बनानी थी, और आप खुद देख सकते हैं कि क इतने भी स्टॉक्स हैं, उनमें कम से कम चार या पांच स्टॉक के अंदर रोज आती है, लेकिन आप इस चीज को देखिए, कि महज दो या तीन ऐसे स्टॉक होंगे, जिनके अंदर वो पैसा कमा के देगी, और अनुमन आप जिस स्टॉक को यहाँ पर पिक करेंगे, वो प काम नहीं कर पाएंगे, उसी तरीके से कर हम कल की बात करेंगे, जहाँ पर हमारी पहली केंडल ये बनी है, उसके बाद हमारी दूसरी केंडल बनती है, इंसाइड केंडल, फिर तीसरी केंडल ने देखेगा उसका हाई तोड़ा पहली केंडल का, तो अब बस आपको उसके ओ दिया profit बनाके निकल सकते हैं उतना ही आपके लिए यहाँ पर अच्छा है वहीं दूसी चीज आपको stop loss कहां रखना है तो तीसरी candle है उसके लोग पर ही आपको यहाँ पर stop loss रखना है इसी तरीके से आज कहां पर stop loss रखना था जो कि हमारी तीसरी candle है उसके देखेगा high पर stop loss रखना है और इस वाली candle के देखेगा चुकि हमने यहाँ पर buy किया है तो हमारी जो तीसरी candle है उसके low पर हमको stop loss रखना था और आज का stop loss हमारा high था हमारी तीसरी candle का तो मैं possibly आपको यहाँ पर यह strategy समझ में आ गई होगी अगर नहीं आई है तो आप comment में पूछ सकते हैं वहीं अगर setup पर चलते हैं तो अब देखेगा यहाँ पर मैंने इची मूग को cloud लगा रखा है देखेगा इससे अच्छा indicator कोई भी मौजूद नहीं है आज की तारीख में पर indicator के साथ आप कब तक काम करते रहेंगे चुकि यहाँ पर logic होना बहुत जरूरी है तो देखेगा हमको logic मिल चुका है क्योंकि हमारी strategy के मुताविक यहाँ पर trade आ चुका है तो यहाँ पर हमको enter होना है तो यहाँ पर हमको enter होना है तो definitely दे रहे थे क्योंकि आप देख सकते है हमारी blue line जो है वो यहाँ पर red line जो है उसको एकदम mix होती हूँ दिखाई पड़ रहे है और उसके बाद आप देख सकते है आगे चलके इसने नीचे की तरफ अपना रुख अपना लिया तो इससे क्या होता है देखेगा यहाँ पर हमको एक bearish sentiment मिल गए थोड़ा सा आपको इसके indicator के बारे में बता देता हूँ देखिए जो cloud है जब तक हम इसके ऊपर है तब तक देखेगा हम यहाँ पर bullish है और हमारी यह जो आपको पीछे एक line दिखाई पड़ रहे है जो कि lagging span है वो basically जब तक ऊपर है इसका मतलब यहाँ पर भी हम कही ना कही अभी हम bullish है लेकिन जब यह नीचे की तरफ आने लगता तो इसका मतलब हम bearish हो जाते हैं तो ज़्यादा कुछ खास नहीं है और जब तक हम cloud के ऊपर है तब भी हम bullish है लेकिन जिस तरीके से अब हम cloud के नीचे आ गए है तो अब हम यहाँ पर bearish हो चुके हैं और हमारा देखेगा यह जो blue line है उसके देखेगा जो भी crossover होते हैं मालनीजे यहाँ पर जिस तरीके से crossover हुआ था blue line उपर की तरफ जा रही थी red line को नीचे से cut करके तब यह हम bullish थे और अब उसी तरीके से यह blue line है यह red line को cut करके नीचे जा रही है तो यह यहाँ पर हम bearish हो चुके हैं तो चीज़े आप समझ चुके होंगे वो आप देखने से practically भी समझ जाएंगे तो यहाँ पर देखेगा अगर हम यहाँ पर अपना trade डालते तो यहाँ तक तो हम मुनाफ़ा बनाई रहे थे उसके बाद हमको एक और confirmation यहाँ पर मिली जब हमारी blue line कटके नीचे की तरफ आई कि यहाँ पर the stock consolidate हो रहा था तो यह आपको help करता है कि आपको अपने trade को अभी समाल के रखना है अभी से बाहर नहीं निकलना तो यहाँ पर आप नीचे तक मुनाफ़ा बना सकते थे बहराल यहाँ पर मैंने pivot points में लगाए है pivot points बहुत help करते हैं intraday में चुकि यहाँ पर कभी भी reverse हो सकते हैं और अक्सर हम reverse हो जाते हैं जब भी pivot point पे support मिलता है हाला कि आज support नहीं मिला हमको देखेगा पीछे से support मिला और वो किस तरीके से जरा वो मैं आपको बता देता हूँ तो देखें यहाँ मैं horizontal line ले लेता हूँ जिससे मैं थोड़ा सा आपको समझा सकूँ कि किस तरीके से इनको और use किया जाता है देखेंगा आप देख पा रहे होंगे कि पीछे यहाँ पर भी एक support होते हैं बेसिकली लोग इनको यूज करते हैं कि यहाँ पर जो pivot आज की तारीक में लगे हो हैं यही support का काम करते हैं जी नहीं, अकसर ये भी इनका support का काम करते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख पाएंगे, देखे यहाँ पर एक support था, और उसको ही देखेगा, यहाँ से हम reverse हुए हैं, तो यह सारी चीज़ आपको समझनी होंगे, यह प्रैक्टिकली चीज़ आप समझ पाएंगे, तो यहाँ पूरे तरीके से इतनी bearishness थी, आप देख सकते हैं, दो दिन लगातार आपको trade मिला है, उसी तरीके से आप इसको backtest करेंगे, तो पीछे भी आपको इसी तरीके से trade मिलते रहेंगे, चाहे वो Ichimoku Cloud के मताबिक हों, या फिर देखेगा, इस strategy के मताबिक हों, यहाँ पर जब तो आज की तारीक में आप देख सकते हैं, कि अब यहाँ पर एक buying quantities लगी हुई है, 14,000 के लगबग 2 सुप है, चूंकि यहाँ पर आज यह हमको देखेगा, option chain से भी आप देख सकते हैं, option chain को definitely use करना चाहिए, इंट्राडे में, क्योंकि आपको इससे बहतर और इससे reliable कुछ भी नहीं होता, अगर हम जो quantity आज की तारीक में trade हुई है, वो आप देख सकते हैं, 1,98,000 के लगबग, 34,000 के लगबग quantity यहाँ पर deliver हुई है, यानि कि overall trade का, तकरीबन 16,70 के लगबग यहाँ पर हमारे सामने deliver हुता हो दिखाई पढ़ रहा है, अगर हम बात करेंगे यहाँ पर, तो हमारा futures का price भी देखेगा, घटा हो दिखाई पढ़ेगा, changing operators बढ़ रहा है, यानि कि shots बिल्डप हो रहे हैं, आप option chain पर देखते हैं, देखे, option chain इस time intraday में अगर आप देखते हैं, तो add the money 200 और 210 के बीच में थे, काफी ग्रावट पहले ही हो चुकी थी, तो देखेगा, यहाँ पर, आप देख सकते हैं, एक लाग 24,000 के लगभग, आपको देखेगा, यहाँ पर call writers की unwinding देखने के लिए मिलेगी, जहाँ पर 2,84,000 के लगभग open interest है, और 200 के लगभग अगर हम बात करते हैं, तो यहाँ पर 3,32,000 के लगभग, आपको short covering देखने के ल लगभग open interest है, जहाँ पर देखेगा, 290 पर आज की तारीक में 10,000 की put writers की unwinding है, 2,34,000 के लगभग open interest create है, put writers का, यानि की मोटी मोटी बाते यह है, 200 एक resistance की तरह काम कर रहा है, और देखेगा, 190 हमारा support की तरह, तो definitely यहाँ पर गिरावट और भी गर्मा सकती है, इसमें कोई दोराएं नहीं है, तो इन सब चीजों को समझ के आपको अपने लिए यहाँ जगह खूजनी है, बैराल company बुरी नहीं है, definitely COVID-19 के चलते ही, यहाँ पर भी हमको जो इनके नतीजे हैं, उनमें थोड़े बहुत उठा पटक देखने के लिए मिली है, लेकिन उसके बावाजू बनाया जा सकता था, बैराल जब भी आपको इस strategy के मताबिक यहाँ पर कोई भी trade मिलता है, तो उसको करिए, या फिर देखेगा यहाँ पर कोई भी indicator यूज़ करकर भी आप trade कर सकते हैं, especially Ichimoku, तो चाहे आप उन चीजों को और जाकर deeply देख सकते हैं, भारते इंट्राटेल म चैनल पर देखे चैनल को सब्सक्राइब करें, बैल आइकन इसे प्रेस कर दीजिए, आपको ग्ली वीडियो का नोडिफिकेशन मिल जाएगा, वीडियो में कुछ भी इंफरमेटियो अच्छा है तो लाइक कर दीजिए, और फ्रेंट का गुपमेशन करना मत भूलेगा, च झाल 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